Jai Guruji संगत जी, guruji today blessings channel पर आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले Guruji की सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सकें। संगत जी, अगर आप इंडिया या इंडिया से बाहर दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं और Guruji के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सअप नंबर या हमारे मोबाइल नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं या अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमें भेज सकते हैं ताकि हम Guruji के इस प्यारे से चैनल पर आपका सुंदर सा सत्संग अपलोड कर सकें। Jai Guruji. संगत जी, आज का सत्संग बहुत प्यारा और बहुत क्यूट सत्संग है, फुल्ली ब्लेस सत्संग आप कह सकते हो, रहमतों से भरा हुआ। और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किए Guruji की बहुत ब्लेस संगत है। फरीदाबाद से प्रभात शर्मा अंकल जी ने, हाँ जी, फरीदाबाद से प्रभात शर्मा अंकल जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर किया। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने Guruji से आज्ञा लेकर Guruji के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। Jai Guruji.
Jai Guruji संगत जी, मेरा नाम प्रभात शर्मा है और मैं फरीदाबाद से हूँ। आज Guruji के आशीर्वाद से और Guruji की अनुकंपा से मैं ये सत्संग आपके आगे शेयर कर रहा हूँ। ये सत्संग जो है बड़ा ही अद्भुत सत्संग है और Guruji की मेहर कैसे बरसती है अपने भक्तों पर, आप ज़रा सुनिए सत्संग को, आप जानिए, देखिए आप कि Guruji किस तरीके से अपनी संगत को, अपने भक्तों को ब्लेस करते हैं, कितना प्यार करते हैं, उनकी हर बीमारी को क्योर करते हैं, उनके हर कष्ट को हरते हैं। ये सत्संग सैटरडे का है। एक मेरा फ्रेंड है जो भटिंडा में रहता है और उसको कुछ दिन पहले करीब आ, कुछ पैसों का लॉस हो गया था। किसी को उन्होंने अमाउंट दिया था वो चौंतीस पैंतीस लाख रुपए का, और वो जिनको दिया था वो अमेरिका में दिया था, और वो जिस बच्चे जिसको वो अमाउंट दिया था, तो वो बंदा एक्सपायर कर गया और उनके पैसे डूब गए थे। तो वो काफ़ी मेंटली डिस्टर्ब चल रहा था। तो मैंने ऐसी मेरी उससे बात हुई तो मैंने उसको बोला कि आप एक काम करो, बड़े मंदिर आओ और यहाँ दर्शन करके जाओ। तो उन्होंने सोचा कि चलो ये तो हमेशा यही बोलते रहते हैं भैया, तो कोई बात नहीं। फिर अगले दिन ही एक दीदी का फ़ोन आया उनके पास जो Guruji से, Guruji के टाइम से जुड़ी हुई थी जब वो फिजिकल फॉर्म में थे। बाकी उन दीदी की मैरिज भी Guruji ने ही कराई थी, वो भटिंडा में थी। तो दीदी का फ़ोन भी उसके पास गया तो उन्होंने बोला कि तू बड़े मंदिर होके आ। तो उसको ऐसा लगा कि लगता है Guruji मुझे बुला रहे हैं, मुझे बड़े मंदिर जाना चाहिए। तो फ्राइडे को कॉल आया उसका मेरे पास कि भैया मैं चार बजे की ट्रेन से बठिंडा से बैठ रहा हूँ और रात को दस ग्यारह बजे तक मैं फरीदाबाद पहुँच जाऊँगा। तो मैंने कहा वेलकम है, आप आओ, Guruji आपको बुला रहे हैं। तो वो लड़का रात को दस ग्यारह बजे तक मेरे पास फ्राइडे नाइट में पहुँचा और हमारा सुबह मंदिर मंदिर खुलते जाने का प्रोग्राम था। सुरेंद्र अरोड़ा अंकल हैं जो सेवादार हैं बड़े मंदिर के अंदर, तो मैंने उनको भी फ़ोन किया तो उन्होंने बोला चलो मैं भी दर्शन करने के लिए चल लेता हूँ। इसी दौरान मेरा एक फ्रेंड है दिल्ली रोहिणी से, उसका नाम गौतम सेठी है। तो उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और मैं उसको करीब साल दो साल से बोल रहा था कि तू बड़े मंदिर जा, बड़े मंदिर जा, तेरी तबीयत ठीक हो जाएगी। बट वो वही है कि Guruji का बिना बुलावे तो आप कहीं भी नहीं जा सकते, ना सत्संग में ना ही बड़े मंदिर। अब अचानक उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, उसकी हार्ट बीट 140 के आसपास और उसको चेस्ट में पेन हो रहा था। और जब मेरे से बात हुई कि मैं बड़े मंदिर पहुंच जाऊंगा पाँच बजे तक, तो वो भी अपने घर से बाय मेट्रो निकला और हम लोग पौने पाँच बजे बड़े मंदिर में एंट्री कर गए थे। और एंट्री करने के बाद बहुत सुंदर दर्शन हुए Guruji के। हम लोगों ने आ, हम लोग लंगर हॉल गए, हमने लंगर प्रसाद किया, चाय प्रसाद लिया, जल प्रसाद लिया, हम लेके आए। जो भटिंडा से मेरा फ्रेंड आया था हरित, उसको भी बड़ा अच्छा लगा बड़े मंदिर जाके और वो उसको बड़ा सुकून मिला, Guruji ने उनको ब्लेस किया। इसी दौरान मेरा फ्रेंड गौतम सेठी है, वो भी बड़े मंदिर आया, लेकिन उसको फर्स्ट टाइम गया था तो उसको नॉलेज नहीं थी कि वो बड़े मंदिर में कैसे कैसे दर्शन होते हैं। तो बट वही है कि वो मंदिर में एंट्री किया, मंदिर में एंट्री करने के बाद उसको कुछ ऐसा लग रहा था कि उसे कोई खींच रहा है और वो अंदर नहीं जाने दे रहा मंदिर के अंदर, लेकिन बट वो हिम्मत करके अंदर गया। जैसे ही वो Guruji के स्वरूप के सामने गया और उसके बाद उसको नहीं पता उसके साथ क्या हुआ, वो अंदर बैठा। अंदर बैठने के बाद उसको लंगर हॉल में जब वो गया, जैसे ही उसने लंगर किया और जल प्रसाद लिया, उसकी हार्ट बीट नॉर्मल हो गई और जो उसको पेन हो रहा था वो बिल्कुल ठीक हो गया। बाहर आया, आने के बाद वो दर्शन करके वहाँ से अपने घर चला गया। और दर्शन करने के बाद मैंने उसको जब शाम को कॉल किया तो पूछा भाई कैसे हो, तबीयत कैसी है? तो उसने बताया कि जब मैंने लंगर प्रसाद किया तो उसके बाद मेरी हार्ट बीट नॉर्मल हो गई थी और मेरे को जो पेन हो रहा था वो भी नहीं हो रहा था और मैं बहुत परेशान था, वो मेरे को मानसिक शांति भी मिल गई थी। तो आप देखिए Guruji अपनी संगत, अपने भक्तों को कैसे ब्लेस करते हैं। उन्होंने दो साल बाद ही भले ही उसको बुलाया, लेकिन उसको ब्लेस किया, उसकी बीमारी को क्योर किया, लंगर प्रसाद खिला के उसको क्योर किया। क्योंकि लंगर प्रसाद हमारी एक मेडिसिन है, चाय प्रसाद हमारी एक मेडिसिन है जो हमारे रोगों को, मन के रोग और तन के रोगों को दूर करती है। तो Guruji की ब्लेसिंग करने के तरीके अलग अलग हैं, वो हर संगत को अलग अलग तरीके से ब्लेस करते हैं। किसको घर जाके ब्लेस करते हैं, किसी को बड़े मंदिर बुला के ब्लेस करते हैं, हर जगह ब्लेसिंग देते हैं Guruji. Guruji का प्यार, Guruji के पास प्यार का अपार भंडार है अपने भक्तों के लिए। हम तो बस यही कह सकते हैं Guruji जी मालिक हम आपके बच्चे हैं और नादान हैं और हमसे गलतियाँ होती रहती हैं, हम तो बस आपके आगे हाथ जोड़ के आपका शुक्राना ही कर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई वर्ड ही नहीं है कि हम कुछ बोल सकें आपके आगे। तो मैं तो सिर्फ Guruji के आगे यही बोलता हूँ, Guruji का अनंतम अनंतम शुक्राना, जो उन्होंने जो उन्होंने हमें अपने से जोड़ा, हमें इतना प्यार किया, हमारी इतनी केयर करते हैं, हमारे अंग संग रहते हैं। तो मेरे मालिक आपका अनंतम अनंतम शुक्राना। आप ऐसी ही अपनी संगतों को ब्लेस करते रहें, ऐसे ही सबको प्यार करते रहें, ऐसे ही सबके अंग संग रहें। Jai Guruji, शुक्राना Guruji, अनंतम अनंतम शुक्राना।